Welcome to all my dear student, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। आइए स्टूडेंट, आज हम लोग देखने वाले हैं Class 8 का Horizon My Book of Social Science है नाम बुक का, ठीक है। सोशल सेक्शन है Social and Political Life, चैप्टर है 7 जिसका नाम है Marginalization, ठीक है। यहाँ पे एन और लगेगा भाई। चलिए टिक द करेक्ट का ऑप्शन के पास आ चुके हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The Hindu four tier caste system of ancient India is called, ठीक है। तो हिंदुओं का क्या था, फोर टायर सिस्टम था, उसको हम क्या कहते थे, वर्ण system, political system, economic. Right answer है वर्ण system. In modern times the untouchable have adopted name, untouchable लोगों को क्या नाम दिया गया था, दलित, हरिजन, बोथ, दोनों। राइट आंसर है Dalit. According to 2011 census, the percentage of scheduled caste of the total Indian population is, 2021 के सेंसस के अकॉर्डिंग जो शेड्यूल कास्ट की परसेंटेज थी वो कितनी थी, 8.6%, 16.16 या 41%। राइट आंसर है 16.6%। The state with largest number of scheduled tribe is, वो राज्य है जहां पे सबसे ज्यादा नंबर ऑफ शेड्यूल्ड ट्राइब्स रहती हैं, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। राइट आंसर है Madhya Pradesh. Today the most prominent religion among the Adivasi is, कौन सा है भाई आदिवासियों के बीच सबसे ज्यादा है ना prominent religion, Islam, Hinduism, Christianity. Right answer है Christianity. Fill in the blanks की बात करते हैं। The fill in the blanks act of 1865 and fill in the blanks act of 1878 empower the British ruler to declare any forest land into state property, यानी किसी भी जंगल को वो क्या कर देते, स्टेट प्रॉपर्टी, राज्य की प्रॉपर्टी घोषित कर देते थे। कौन से दो एक्ट थे भाई, तो ये थे forest regulation and Indian forest act. Fill in the blanks was a prominent Adivasi leader of the Adivasi revolt against the British in Jharkhand. तो यानी आदिवासी लीडर था जो कि अंग्रेजों के खिलाफ झारखंड में रिवोल्ट किया था। नाम क्या है उसका, बिरसा मुंडा, ठीक है। क्या नाम है, बिरसा मुंडा। तो आई आई थिंक यहाँ पे आएगा, ठीक है, Birsa Munda. The British enacted the fill in the blank which declared the rebelling Adivasi to be criminal, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, इनेक्ट किया था, क्या भाई कोई लॉ था क्या था जिसकी वजह से ये क्या कर देते, इनको डिक्लेयर कर देते आदिवासियों को कि रिवेलिंग है, क्रिमिनल्स हैं लोग, ठीक है। तो क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट कैसे ये सब कर देते थे। According to the indigenous activities, the number of villages fully or partially submerged due to the construction of Sardar Sarovar dam dam was, ठीक है। तो ये सरदार होगा आई थिंक यहाँ पे, है ना। तो ये कह रहा है कि भाई इंडिजिनस एक्टिविटीज थे जो नंबर ऑफ विलेजेस डूब जाते थे या पार्शली सबमर्ज हो जाते थे सरदार सरोवर डैम के बाद, है ना। तो उनको क्या भाई, है ना, क्या नाम देते थे उनको, ये आपसे पूछ रहा है कि भाई ये सी चीजें जो हो रही थी, ठीक है। According to indigenous activist, indigenous activist के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ विलेजेस, वो क्वांटिटी आपको बतानी है, तो वो थी बेटा कितनी, 178।
The percentage of other backward classes of the country, यानी ओबीसी जो क्लासेस हैं उनकी percentage population according to Mandal commission report के अकॉर्डिंग 1980 में कितनी थी? तो ये थी बेटा 52% ओबीसी की। नेक्स्ट, स्टेट ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स आपको बताना है। Name the name Dalit mean children of God, ठीक है, क्या ये सही बात है? It's false. The Adivasi have their own language of ways, some are as old as Sanskrit. आदिवासी लोगों की अपनी संस्कृत लैंग्वेज होती है जो कि कुछ लैंग्वेज तो इतनी पुरानी है जितनी कि संस्कृत। क्या सही है? It's true. There are 980 tribes as notified under article 342। Article 342 के अकॉर्डिंग 980 ट्राइब्स हैं of the constitution of India, Bharat के संविधान के according. It's false. Next, the national sample survey organisation in 2016 determined the population of OBC to be 41% of the total population of India. यानी 2016 की पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जो ओबीसी पॉपुलेशन है वो 41% है। क्या ट्रू है? Yes, it's true. The central government by way of two notification, one in 1993 and other in 2014। Central government ने नोटिफिकेशन निकाला एक उन्नीस सौ तिरानवे में, दूसरा 2014 में। Has notified 8 minority communities in India और बताया कि 8 माइनॉरिटी कम्युनिटी है इंडिया में। क्या बात सही है? It's false. Short answer type question आ चुके हैं। Name the marginalised groups of India, marginal groups of India के नाम बताइए। तो ये हैं भाई शेड्यूल कास्ट एससीज इनको बोलते हैं, शेड्यूल ट्राइब एसटीज बोलते हैं, अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसीज इनको बोला जाता है। According to the constitution schedule caste order 1950 का जो ऑर्डर है, marginalised communities of the which religion can be demand as schedule caste. ठीक है, कौन सी कम्युनिटी मतलब डीम कर सकती है रिलीजन को अपने, can be deemed as schedule caste, जिनको शेड्यूल कास्ट हम कह सकते हैं, कौन सी कम्युनिटीज हैं भाई? The Hindu religion can be deemed as schedule caste according to the constitution. ठीक है, तो उनको शेड्यूल कास्ट का है ना डीम मतलब अभी दिया नहीं है, हो जाएगा, हो सकता है आगे फ्यूचर में ऐसा। State the two Hindi words from which the term Adivasi has been derived with their meaning. ठीक है, आपको दो हिंदी वर्ड बताने हैं जिससे आदिवासी मिलके बना हुआ है। ठीक है, Adivasi is the collective term used to identify many indigenous people living in India. Indigenous मतलब ये यहीं के लोग हैं जो इंडिया में रह रहे हैं। The term Adivasi is derived from the Hindi word means Adi, which means from the beginning, जो शुरुआत से हैं, एंड वासी मीनिंग रेजिडेंट। तो आदिवासी जो शुरुआत से यहीं रह रहे हैं, वो यहीं के नेटिव हैं। What is the percentage of reservation of the OBCs in public sector employment and higher education? OBCs को कितने परसेंट आरक्षण दिया जाता है, रिजर्वेशन दिया जाता है एम्प्लॉयमेंट में और एजुकेशन में? ये है 27%।
Which six religious communities in India have been declared as minorities by the central government? ठीक है, वो कौन से सिक्स रिलीजन्स हैं, कम्युनिटीज हैं रिलीजियस इन इंडिया जिनको डिक्लेयर किया गया है माइनॉरिटीज सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा? तो ये हैं मुस्लिम्स, क्रिश्चियन, सिख्स, है ना, ये ऐसे बनेगा बेटा सिक्स, है ना, एस आई के एच एस, है ना, सिक्स। बुद्धिस्ट हो गए, पारसीज हो गए, जैन्स हो गए। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं। Describe marginalization from ancient times to present day, यानी आपको बताना है Marginalization फ्रॉम एंशिएंट, पुराने समय से लेकर आज तक के बारे में बताइए। देखो भाई, Marginalization refers to the discrimination of the certain communities who have been at the bottom level of the society due to various social, political and economic reasons. Marginalization का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, होता है सर्टेन कम्युनिटीज का जो कि बॉटम लेवल पे है समाज के, है ना, नीचे लेवल पे है, ठीक है, सोशल लेवल में, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रीजन की वजह से ऐसा होता है। In ancient time in India when the varna यानी कास्ट सिस्टम वाज प्रिवेलेंट, जब ये ज़्यादा हावी था, the society was divided into various group, तो हमारा समाज बहुत सारे ग्रुप्स में डिवाइड हो चुका था। बेस्ड ऑन द ऑक्यूपेशन, उनका जो बिजनेस था, प्रोफेशन था, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, वर एंगेज इन, वो जिसमें एंगेज थे। Marginalized groups of that time who were not included in the main stream of the society, तो ये वो ग्रुप हुआ करते जिनको समाज की मेन स्ट्रीम में शामिल नहीं किया जाता था। Marginalization is experience economic, social, cultural and political spheres, ठीक है, Marginalization is experience, experience किया जाता था economic, social, culture and political sphere के नजरिए से of the lives of certain communities in the society, यानी कि ये सर्टेन कम्युनिटी हुआ करती जो रहती थी समाज में। नेक्स्ट बात करते हैं, the first amendment to the constitution pass in 1951 authorize the state to come special provisions for the development of marginalized groups, ठीक है, तो 1951 में कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा फर्स्ट अमेंडमेंट किया गया था टू मेक स्पेशल प्रोविजन, इनके स्पेशल प्रोविजन किया गया था फॉर द डेवलपमेंट, इनके डेवलपमेंट के लिए। It aims to protect the interest of the marginalized group, इन ग्रुप्स के इंटरेस्ट को प्रिवेंट करने के लिए, बचाने के लिए भाई, by providing measures that would ensure equality and abolish discriminatory practices, ठीक है, ताकि इनको भी इक्वलिटी मिले और डिस्क्रिमिनेटरी कोई प्रैक्टिस अगर हो रही है तो इनको रोका जाए, समूल उसका नाश कर दिया जाए, उखाड़ के फेंक दिया जाए ऐसी बुराई को, इंसानों को नहीं, बुराई को। Write a note on Adivasi और शेड्यूल्ड ट्राइब्स, एक नोट लिखना है आपको, है ना, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क नहीं आएगा, फुल स्टॉप आएगा। चलिए, Adivasi is the collective term used to identify many indigenous people living in India. तो एक कलेक्टिव टर्म है जो बहुत सारे लोग हो सकते हैं, ग्रुप्स हो सकते हैं जो यहाँ पे रह रहे थे भारत में। According to the census of 2011, 2011 की जनगणना के अनुसार Adivasi people of population of over 10.3 Million people constitute 8.6%, तो कितने थे वो? लगभग 8.6% थे टोटल पॉपुलेशन के, of India's total population. They live throughout India, वो भारत में लगभग हर जगह रहा करते थे, but are primarily based in the mountains and hill area, लेकिन जनरली पहाड़ों पर या हिल एरियाज पे ये रहा करते हैं। The term scheduled tribes has been used in Constitution of India for the Adivasi. तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो है वो जनरली आदिवासी के लिए यूज किया जाता है भारत में। The states of Madhya Pradesh, Odisha, Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, Jharkhand, Chhattisgarh, Andhra Pradesh, West Bengal, Karnataka are the state having a large number of scheduled tribe. तो यहाँ पे सबसे ज्यादा शेड्यूल्ड ट्राइब्स रहा करते हैं। Next, Adivasi have been their own language, उनकी अपनी लैंग्वेज है। Of which some are old as Sanskrit, कुछ तो इतनी पुरानी है कि जितनी Sanskrit, and have develop into regional Indian languages, और रीजनल इंडियन लैंग्वेज में डेवलप हो चुकी है, such as Bengali, Meitei, different dialects of Nagaland यहाँ पे भी हैं। दे, यहाँ पे टी छूट गया है भाई, हमारे टाइप वालों से थोड़ी गलती हो जाती कभी कभी। चलिए, they practice different tribal religious religion that are different from Hinduism. They practice, वे कोई प्रैक्टिस करते हैं, है ना, अपनाते हैं डिफरेंट रिलीजन, ट्राइबल रिलीजन अपने अपनाते हैं जो हिंदू से थोड़ा डिफरेंट हैं, सिखिज्म से, इस्लाम से, क्रिश्चियन से, involving the worship of ancestor, अपने पूर्वजों की वो पूजा करते हैं। विलेज एंड नेचर स्पिरिट रखते हैं। MP has the highest, MP का मतलब यहाँ पे मध्य प्रदेश है। The largest number of the scheduled tribes followed by Orissa, सबसे नंबर वन पे है मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे आता है Orissa. Next, how have the Adivasi been engulfed in the vicious cycle of the poverty and illiteracy independent India? तो किस तरह से आदिवासी हैव बीन एनगल्फ्ड, निगल लिए गए, मतलब को खत्म हो रहे हैं in the vicious cycle of poverty, क्योंकि गरीब है, इलिटरेट है ना, बेचारे शिक्षित नहीं है इंडिपेंडेंट इंडिया में। The construction of large scale building, dams, building बनी, बड़ी बड़ी डैम्स बने फॉर इरिगेशन, सिंचाई के लिए, hydro electricity force the Adivasi to migrate to cities, और इसकी वजह से वो सिटीज में उनको जाना पड़ा। And towns in search of work, काम की तलाश में, where there were forced to work as labourer, जिसकी वजह से वो वहाँ पे लेबर बन के रह गए, एट लो वेजेस, बहुत कम दाम पर। हु आर माइनॉरिटीज, माइनॉरिटीज कौन होते हैं? How can reading article 29 and 30 together help us to infer that the term minority refers to religious and linguistic minority? ठीक है, तो आपसे कह रहा है कि भाई how can reading article 29, हमारा जो आर्टिकल है, 30 आर्टिकल जो है, टुगेदर दोनों हेल्प करते हैं to infer that the term minority, minority को समझने में, रिफर्स टू रिलीजियस, क्या ये रिलीजियस है या लिंग्विस्टिक, भाषा के आधार पर है।
चलिए जानते हैं, the community that are smaller in number as compare to rest of the population are referred to as minority. यानी ऐसी कम्युनिटी जो पॉपुलेशन में क्वांटिटी में कम होती है as compare to the main stream, है ना, <clears throat> मेन पॉपुलेशन से, तो उसको हम माइनॉरिटी का दर्जा देते हैं, तो हमको सबको पता है। In the Constitution of India, the term minority can be inferred from Article 29-30. Read together that it primarily refers to the religious and linguistic minorities. तो यहाँ पे जनरली लिंग्विस्टिक यानी लैंग्वेज के बेसिस पर, रिलीजियस यानी धर्म के बेसिस पे ये आर्टिकल 29 और 30 हमारा बताता है। The Constitution of India came into effect with special fundamental rights for minority as stated below. उनके लिए कुछ स्पेशल है ना, क्या है, फंडामेंटल राइट फॉर माइनॉरिटी के लिए हैं। क्या है भाई जानते हैं। आर्टिकल 29 protection of interest of minority, इस पे क्या कहा गया है? Any section of the citizens residing in the territory of India or any part of there of having a distinct language, यानी ऐसे कोई भी सेक्शन जो भारत देश में रह रहा है, भारत की टेरिटरी के अंदर रह रहा है, ठीक है, जिसकी अपनी डिस्टिंक्ट लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट है, कल्चर है, of its own shall have the right to conserve the same, तो उसको हम प्रोटेक्ट करेंगे या उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए। No citizen shall be denied admission into any educational institution maintained by the state or receiving aid out of the state funds on ground only of religion, race, caste, language or any of them. ठीक है, और साथ में ये भी कहा गया कि किसी भी सिटीजन को आप एडमिशन देने से मना नहीं कर सकते, चाहे वो एजुकेशन इंस्टीट्यूट हो, ठीक है, चाहे वो क्या हो, किसी तरह के फंड्स हों, ठीक है, चाहे गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट से मिलो, स्टेट गवर्नमेंट से मिल लो, रिलीजन के आधार पर, रेस के आधार पर, कास्ट, लैंग्वेज के आधार पर आप मना नहीं कर सकते। आर्टिकल 30 कहता है right of minority to establish and administer educational institution. ठीक है, ये कहता है माइनॉरिटीज के right establish and administer educational institution में भी ये सारी चीजें होती हैं, जैसे कि all minorities whether based on religion और लैंग्वेज, चाहे वो रिलीजन के बेसिस पे है चाहे वो लैंग्वेज के बेसिस पे है, shall have the right to establish and administer educational institution of their choice. वो अपनी चॉइस के पसंद के उसमें इंस्टीट्यूशन में दाखिला ले सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन मिनिमम एलिजिबिलिटी को पूरा करें तब। The state shall not in granting aid to educational institution discriminate against any educational institution on the ground of that it is under the management of a minority whether based on religion or language. State shall not in granting, ठीक है, स्टेट शैल नॉट, है ना, स्टेट जो है हमारा जो राज्य है, ठीक है, अगर आप किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को सहायता देते हैं तो आप इस बेसिस पे कि भाई ये तो माइनॉरिटी का, ये इसका है, ठीक है, तो आप इस तरह से डिस्क्रिमिनेशन वहां पे नहीं कर सकते, या इस मैनेजमेंट को तो माइनॉरिटी लोग चला रहे हैं तो उस पर रिलीजन या लैंग्वेज के बेसिस पे आप कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे।
Next, write a brief note on the provision for the upliftment of the marginalised community. एक आपको नोट लिखना है क्या क्या प्रोविजन किए गए हैं अपलिफ्टमेंट के लिए मार्जिनल कम्युनिटीज के। जानते हैं various articles of the Constitution of, of India for the welfare and upliftment of the marginal groups of the society are grouped under the following heads. ये कुछ है ना ग्रुप किए गए हैं यहाँ पे, है ना, कुछ चीजें बताई गई कि भाई इनको सेफगार्ड हम कैसे करें। नंबर वन, सोशल सेफगार्ड सामाजिक रूप से, इकोनॉमिक सेफगार्ड आर्थिक रूप से, एजुकेशनल एंड कल्चरल सेफगार्ड करने चाहिए, political safeguard, service safeguard, special safeguard for scheduled tribes के लिए। तो इतने सारे प्रोविजंस हैं भाई। इस तरह से आज आपने वीडियो देखा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा क्या ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होते हैं, आपकी हेल्प करते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, होमवर्क पॉइंट ऑफ व्यू से, किस स्कूल से आप बिलोंग करते हैं, who is your best teacher, कौन सा सब्जेक्ट आपको सबसे अच्छा पसंद है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलिए स्टूडेंट, हम इसी तरह आपके लिए वीडियो लेके आते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लेते हैं बाय।